सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना। हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost channel में आप सब लोगों का बहुत ही स्वागत है। आज हम Moiste Alovera Cream का रिव्यू करेंगे। इस वीडियो में हम बताएंगे इसके ढेर सारे फ़ायदे के बारे में और इसके कंपोजिशन के बारे में और इस बेहतरीन Moiste Alovera Cream को कौन सी कंपनी बनाती है, यानी कि सारी बातें हम जानेंगे इस वीडियो में। इसलिए इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप करके मत देखिएगा, इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। जैसे कि सामने आपको ये छोटा सा कागज़ का कार्टन दिख रहा है जो कि Moiste Alovera Cream है। ये 25 ग्राम के पैक में आता है और जिसकी कंपनी है हीट्रो हेल्थ केयर। और देखिए कुछ इस तरह से इस इस कागज़ के कार्टन में इस तरह के कुछ इस तरह का पैक आता है ये Moiste Alovera Cream, जो कि खुशबू की बात करें तो खुशबू इसका बहुत ही बेहतरीन है। अगर हम इसे लगा लेते हैं तो बहुत ही अच्छा हमें खुशबू आता है। और चलिए इसके कंपोजिशन पे नज़र डाल लें तो देखिए ये एलोवेरा एक्सट्रैक्ट है, वेट जर्म ऑयल इसमें है, साथ में ही इसमें नेचुरल विटामिन ई डाला गया है, हनी है, टी ट्री ऑयल है और मॉइस्चराइजिंग क्रीम बेस है, यानी कि ये मॉइस्चराइजिंग बेस क्रीम है। और इसमें इतने बेहतरीन जो साल्ट डाले गए हैं वो हमारे चेहरे को काफ़ी फ़ायदा पहुंचाते हैं। देखिए अभी गर्मियों का मौसम चल रहा है और बहुत से लोगों की जो स्किन है बिल्कुल ड्राई हो जाती है, जिसकी वजह से उनकी स्किन जो है बिल्कुल बेकार लगती है, बिल्कुल खुरदुरी टाइप हो जाती है। साथ में ही उनकी स्किन पे सफ़ेद सफ़ेद धब्बे टाइप दिखते हैं। तो अगर इस तरह की समस्या है तो आप इस ज़रूर Moiste Alovera Cream का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये क्रीम आपको किसी भी मेडिकल स्टोर या इसे आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। ये आपकी स्किन को स्मूथ बनाता ही है, साथ में ही आपकी स्किन पे निखार लाता है, आपकी स्किन पे शाइनिंग लाता है, या आपकी स्किन बिल्कुल ड्राई हो गई है, आपकी स्किन बिल्कुल फटी फटी सी लगती है, तो उन कंडीशन में आप इसे Moiste Alovera Cream का ज़रूर एक बार इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लगाने से हमारा चेहरा जो है बिल्कुल स्मूथ और गोरा दिखने लगता है। और देखिए जितने भी मार्केट में क्रीम आते हैं, जैसे कि फेयर लवली या फिर गार्नियर की क्रीम आते हैं, या मार्केट में और भी आपको जैसे कि वीको टर्मेरिक क्रीम आता है, सारे क्रीम जो है मॉस मॉइस्चराइजिंग बेस पे बनाया जाता है। मॉइस्चराइजिंग क्रीम का काम यह है कि ये आपके अंदर मतलब स्किन के अंदर नमी को बनाए रखता है, जिसकी वजह से आपका चेहरा बिल्कुल अच्छा लगता है देखने में और चेहरे पे नमी जब रहती है तो वो ड्राई नहीं लगता, साथ में ही चेहरा हमारा जो है काला नहीं दिखता। देखिए, इस क्रीम को वो लोग नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं जिनका चेहरा ऑयली है, क्योंकि इसके लगाने से चेहरा ज़्यादा ऑयली हो जाता है। तो ये ख़ास तौर से उनके लिए है जिनका चेहरा ड्राई है। अब चलिए जान लेते हैं इसको कैसे लगाना है। तो देखिए, इस क्रीम को हम सुबह शाम या रात में एक बार भी लगा सकते हैं। अभी गर्मियों का मौसम चल रहा है और लू भी काफ़ी ज़्यादा चल रही है दिन में, जिसकी वजह से हम थोड़ा सा भी बाहर निकलते हैं तो अगर आपकी ड्राई स्किन है तो काफ़ी प्रॉब्लम होती है। स्क्रीन स्किन जो फेस की स्किन है काफ़ी फटी फटी सी दिखने लगती है। देखिए, इस इस क्रीम को हम स्किन और अपने हाथ पैरों पे भी लगा सकते हैं, जो कि हमारे हाथ पैरों और चेहरे को स्मूथ बनाता है। यानी कि इसे हम अगर सुबह में चाहें तो सुबह में लगा सकते हैं, या आपको रात में लगाने का मतलब रात में लगाना चाहते हैं तो रात में भी लगा सकते हैं, यानी कि दोनों टाइम कभी भी लगा सकते हैं। और बहुत ही बेहतरीन ये क्रीम है, एक बार ज़रूर इस क्रीम का ट्राई करें। और ये था Moiste Alovera Cream के बारे में सब कुछ। और अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो इस क्रीम को लेकर तो प्लीज़ हमें कमेंट करें। और ये तो ये था Moiste Alovera Cream के बारे में सब कुछ। अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो इस क्रीम को लेकर तो प्लीज़ हमें कमेंट कर सकते हैं हमारे कमेंट बॉक्स में आके, और इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।